हम लेसे से आगे बढ़ रहे हैं मैसे का टोपिक उठा रहे हैं और मैसे को पहले हम simple वाले question पढ़ेंगे उसकी पैचान पढ़ेंगे उसके बाद आगे सर्थ वाले question भी पढ़ेंगे सबसे पहले मैस है, मतलब HCF की बात कर लेते हैं, HCF क्या है? Highest Common Factor, Highest Common Factor मतलब जो संख्याए होंगी हमारी, उन संख्याओं को विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या हमारा क्या होती है? HCF हो जाती है, ठीक है जी? जैसे 16 और 20 की अगर हम बात करें, तो फैक्टर करें हमने इनके अगर, तो 2 दूनी, 4 दूनी, 8 दूनी, 16 और 20 की बात करें तो 2 दूनी, 4 पंजे, 20 तो जो common हैं दोनों में, ठीक है? Highest factor, common factor चाहिए हमारे, तो जो common है हूँ क्या है हमारे? 2 into 2, तो HCF कितना हो जाएगा इसका? HCF हो जाएगा इसका? चाहिए, अब निकालने की बात कैसा है वहीं? HCF निकालते कैसे हैं? उसके हमारे पास, उसके भियां, तीन विदी हैं हमारे पास, क्या है? पहली है, एबाज्य गुर्णखन विदी. एबाज्य गुर्णखन विदी, जो मैंने अभी लिए करके दिखाई हैं आपको, यह एबाज्य गुर्णखन विदी ही कहलाती है, मालब हमने 16 एक फैक्टर के 2 into 2 into 2 into 2, जाद है सजाद है जहां तक फैक्टर हो सकते होंगे, वहां तक हम फैक्टर करेंगे, तक हम फैक्टर करेंगे, उसके बाद 20 के फैक्टर करेंगे, 2 into 2 into 5, उसके बाद जो कूमन है दोनों में, जो भी दोनों में कूमन है, उन्हें लेने के बाद मैं हैच्चेफ निखाल दिया, तो क्या जाएगा तुमारा, उसका मैस आजाएगा, जिसे यहां पर चाह रहा है, दूसरा भाग विधी है, भाग विधी हमें यहां जरूर सिखनी चाहिए, क्योंकि पड़े कोश्चन को आसान करना है, तो भाग विधी आने चाहिए, जिसे छोटा सी कोश्चन लिया है विध हमने, 16 और 20 का मैसे लिना है हमें, तो क्या करते हैं इसमें, इसमें इस तरह से क करेंगे हम 20 को, लग रहा हुगा बहुत आसन कोश्चन है, 16 और 20 का तो मैसे जो है, चाहरे सभी को पता है, यह केवल कोंसेप्ट बता रहा हूं, तरीका बता रहा हूं, यह बड़े संख्याओं में अगर अपलाई करोगे तो बहुत अच्छा है, तो यहां से डिवाइड कर यह वाला ही क्या हो जाएगा, मैसे हो जाएगा, इस विदी में भाग विदी में, बड़े बड़े कोश्चन हो के, बड़े विदी संख्याओं को अल करने के लिए बहुत अच्छे विदी है, भाग विदी, ठीक है, इसके साथ सतम, तीसरी विदी, एक और देखते है, वो छार लेना है, 16 और 20 का मैसे लेना, तो इन दोनों का डिफरेंस लेलो, डिफरेंस के तना आया 4, जैसे ही दिफरेंस चार आया, वैसे ही इसका मैसे, या तो 4 होगा, या 4 से कोई चोटी संख्या, चार का, जो 4 को भाईस करती होगी, वो हो सकता है, लग या तो 4, नहीं तो 2 और नहीं तो एक इसका मैस हो सकता है तो पहले 4 से 20 करके देखा हमने 4 से 20 47 सार पंजबी इसका मैसा कितना हो गया इसका मैसा चार हो गया इस कॉंसेप्ट से हम बहुत बड़े बड़े कोश्न कर सकते हैं जैसे हमने कोश्ण ले बाइस सो पचास, तीन हजार, चोविस सो, चोविस सो पचास, बाइस सो पैंतालिस, बतिस सो, चोविस सो अड़तालिस सो, आड़तालिस सो पांच का मैसे ग्यात करना है इतनी बड़ी-बड़ी संख्या हैं, अगर इनका मैसे ग्यात करेंगे, तो अगर भागविद से भी कर रहे हैं, तो बहुत टाइम लग जाएगा, जैकर न, क्योंकि संख्याए कहीं हैं, हमारे पास, और संख्याए बड़ी भी हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम दो बहुत नजदेक संख्याए हैं, और इनका मैसे कितना है, इनका सोरी डिफ्रेंस जो है, वो कितना है, पाँच है, यहाँ यहाँ पर देख सकता हूँ, 4800 और 4800 पाँच का डिफ्रेंस भी कितना है, पाँच है, इसका मतलब जो डिफ्रेंस आया है हमारा पाँच, या तो मैसे पाँ तो पांच रहा होगा या पांच रहा होगा या पांच नहीं होगा तो फिर एक रहा होगा 5 से देखते हैं पहले क्योंकि ऐसा होता है बड़े से बड़ी संख्या और यहां पर बड़ी संख्या एक और 5 में कुण से आ जाएगे आपकी 5 आ जाएगे तो 5 से क्या सारी संख्या गट रही है अब हमने पहले चैप्टर में संख्यापत्य वाले हम पढ़ा था, पांच का विवाजित वाला नियम, विवाजिता के नियम जब पढ़े थे, तो पांच का भी हमने पढ़ा था, तो उसमें क्या था, कि लास्ट का अंक जीरो या पांच होना चाहिए, पांच से वाइत होने के लिए, लास्ट का अंक जीरो कबसे इसका मतलब सmos coment शुटन हे जिसका मतलब इसका मैस के तेना हो जाएगा मैस हो जाएंगा है इसका कंश तो इस सभंक है आन इस इसका मैसzd कर सकते हैं, उसके बार पैका हम कता आकाँ समने के पना सबstonesने करें, हैन समय बताते हैं, इसके बांदाम होगा है, हम यह एक पाता समने का झाता है'' क्यों लैघ से बाला कॉशन था कॉसमा था समों थे भाग होने वाली छोटी सख्यांद या थोड़ा साःंड फॉद्स यहां हो जाएका समुको वहां था समों से यांचा समुK TM कि हम्य हां करने वाली कि वह था चोटी से छोटी ये वड़ी संख्याAD सब्सक्राइब करने वाले बड़ी से बड़ी संख्या अगर पता कर जा रही है तो वो जाएगा तुम्हारा मैंसे तुम्हारा दूसरा आगर कहीं डिबो का जिकार आरहा है तो ब्सक्राइब कर पता है ऽाएअब है तिसरा अगर कहीं टाहिलों का जिकार आ रहा है तो उन गारा दूसरों वहाले वाले *** bowl बड़ा डिप्पा यह से सबसे बड़ी माप कि अगर बात कर रहा है तो यह हो जाएगा आपका सिदा-सिदा HCF आंसर हो जाएगा और यहांपे ऐगर वो डिबो की संख्या की बात कर रहा है डिबो की संख्या अगर हमें निकाल ली है ठीक है तो कुल मात्रा बटे अपन HCF हो जाए कुल मात्रा अपन HCF हम अगर मिकाल दे तो हमें टोटल जो है डिबो की संख्या पता लग जाएगी ठीक है इसी तरह से टाइलों के भी हमारे दो टाइप से कुश्चन पूछी का सकते है क्या या तो यह पता कर ले कि वह बड़ी से बड़ी टाइल की माप अगर जात कर वा रहा है केवल एक टाइल की माप की बात कर रहा है तो यहाँ केवल उसका हमारा HCF ही हमारा आंसर हो जाएगा लेकिन अगर हम वहाँ टाइलों की संख्या की बात कर रहा है टाइलों की संख्या के अगर बात कर रहा है तो यहाँ पो जाएगा कुल फर्स का छेत्रफल अपन एक टाइल का छेत्रफल एक टाइल का छेत्रफल क्या मैं यहाँ कह दूँ कि कमरे की लंबाई गुणा चोड़ाई अपन HCF का वर्ग भी मैं लिख सकता हूँ क्योनकि जो टाइल होगी वहँआरी वर्ग होगी और जो वर्ग का छेत्रफल होता है वह हमारा बुजा इस पर होता है और जो हमारी HCF है वहँआर यह वर्ग की टाइल की जो है एक बुजा की लंबाई है एक नेक्स आया हमारा वह बड़ी से बड़ी संक्या कौन सी है जो चोवीश, शत्तिस और चालिस को पूंते भक्त करते हैं जो हमने पैचान बताई थी उसमें ये बताया था कि समूर को भाग करने वाली सबसे बड़ी संक्या तो जो अंतरविदी है अगर वो लग रही है हमार 9176 Lenka मैंसे नह जाएगा इनका मैंसा हो जाएगा चांश हो निरा है देख्का तो समूर से इभग्त होने वाली संखा थी जो समू से जो समू को मैंसे कर दे ऑप से कि वे बड़ी संख्या है वो चाहरा है तो से क्षोटी संख्या होगी तो रही होगी है आप्स ने लिए हैं उख्योग में चारसो जोएक्ता दी क्षोध भाप कानी नि सिस्टीर बड़े कि ईब्ड़ ऑप पूर ₩ Lady अब आप 434 और 341 का मैसे लेना है तो हम देखा दो छोटी संख्या है दो नजदीक वाली संख्या लेंगे हम ठीक है दो नजदीक वाली संख्या है क्या है हमारी दो नजदीक वाली संख्या है हमारी 403 और 434 इन दोनों कम अमने जो डिफ्रेंस लिया तो डिफ्रेंस कितना जागा तुम इसका मतलब जो यह वह बड़े से बड़े माप बड़े से बड़े किस माप का डिबबार जो जो डिबबे की माप है मने पताया था कि अगर डिबबे की माप पूछा रहा है तो हमारा अंसुर क्या हो जाएगा जो मैसे है वो हमारा अंसुर है तो बड़े से बड़े डिबबे की माप जो आ है वो जाएगी 31 लेकिन अगर यहां पर डिब्बो की संख्या पूछ ले तुमार से डिब्बो की अगर संख्या के बात करें तो वो हो जाएगा हमारा इन्हें आतो सब्वी को जोड़के एक साथ भाग करतो या फिर अलग लग भाग करो चारसो तीन हापून इकत्तिस चारसो चोग होट्रीस और तीन से एक तारिस अपून इकत्तिस ठीक है अभी डिबाइडिके अतम है कितने बार 13 इसे 14 बार डिवाइड होता है और यह हमारा ग्यारगवा है तो सभी कुछ जोड़ देंगे तो यह जाएगा हमारा 38 टोटल जो डिप्बों की संख्या हो जाएगी हमारे कितने हो जाएगी 38 हो जाएगी नेक्स्ट क्रूश्चर ले रहे हम एक कमरा 15 मीटर 17 सेंटी मिटर चोड़ा है इस कमरे फर्ट पर बडाबर अकार ंचार की कितनी वर्गखार है टायला है टाइलों को जिकौराएगा जैसे ही ज estatious से को मेशे की बता ही तो यहाँका नमाइज है वो दिपंदों मीटर म्यटर और 17 सेंटीमिटर दी म. Lisa मैसा या लएज से तब साथ सकत हम जब इनके मात्रक समान हो यह मीटर में हो या तो पूरी वैल्यू या पूरी सेंटीमीटर में हो तो सेंटीमीटर में बदल देंगे एक मीटर में सो सेंटीमीटर होते हैं तो पंद्रे में हो जाएगे पंद्रे सो और सत्रे पंद्रे सो सत्रे सेंटीमीटर से ते लिध्रहणीत्स है से शनुपल्यूट थे से 2 Ia Bढ़श ले मैंने बताया था कि भाग बहुत अची अभी है ऑगी और पिप्रेंस में आइए अगर के ढूंतर गहाता है लेकिन यहां पर क्या है यहां पर बड़ी वैल्यू है तो भाग विजी से भी कोश्टन करकर देखते हैं बड़ा कोश्टन कितनी असानी से हो जाता है वो देखते हैं एक बार चलेगे कि 615 है 902 को आगे लाएंगे एक बार यहां पर भी भाग करेंगे से ठीक है तो दो सु सतास्ती शेसो पंद्रा दो बार कितना एक तालिस और एक तालिस सत्ते दो सो सतास्ती इसका मतलब इनका मैसे कितना हो जाएगा आपका दोनों वैल्यू का 902 और 115 का मैसा है वह कितना आगया 41 अगया तो मैं अभी क्वेश्चन में क्या बताया था जब मैं इसकी कंडिशन बताई थी मैंने टायलो फिकर करका था तब एक बतायी था कि अगर टायलो की लम्बाई बुझ रहे है टायल की एक बुझा की लम्बाई तो मैसे है हमारा मनलब HCF है और HCF कितना आए हमारा है पाया मारा एक तालिक से कम से कम कितनी थालो key कि अवर्शकता पड़ेगी किसे नियुद्दी पर्दकों संख्या के लिए नियुद्दू 902 अपन HCF का वर्ग HCF कितना है हमारा 41 इंटो 41 41 से डिवाइड गया हमने 3 बार और फिर 7 बार 41 से डिवाइड गया 22 बार और टोटल हो जाएगा ये 800 14 है टाइलों के हमें कुल आवश्रकता पड़ेगी तो टोटल स्टाइलों के अवश्रकता पड़ेगी वो होगी हमारी 814